असलाम वालेग। सुआगर थे हमारे लास्ट वीडियो परपस अप्रिकेशन सीरिज के लास्ट प्रस्प्रिक्टिव वाई अल्ला क्रेटेड दिस वर्ड अल्ला ने इस दुनिया में जो भी है इंसान के अलावा उन सब को क्यों बनाया उनके बनाने के पीचे का क्या मकसद है कुरान के चप्रफ 14 वर्स 32 और 33 में अल्ला फरमाते है वो अल्ला ही है जिसने आकाशों और धर्ती की सरिष्टी की और आकाश से पाने उतारा फिर वो उसके दुआरा कितने ही पैदावार और फल तुम्हारा जिविगा के रूप में सामने लाया और नौका को तुम्हारे काम में लगाया ताकि समुन्दर में उसके आदिस से चले और नदियो को भी तुम्हाए लाब पहुचाने में लगाया यहाँ elemental कहा रहे है कि जो भी इस क्रीशन्स है इस दुनीया में वो सारे इन्सानों के लिए ही है और यह इन्सानों का फर्स है कि वो इन सारे नियमتों का अल्ल्ला का शुक्र करे और इसका अच्छा ख्याल रखे और इनका सही तरीके से इस्तेमाल करे लह ने जानवरों को बनाया पेड़ बोदोगो बनाया पानी पहाड और जतने भी नियामतیں हैं वो सारे इंसानों के लिए मिलाया islam में जानवरों को मारना मना है हाँ ISLAM में जानवरों को बेवजा मारना हराम है लेकिन मार सकते हैं सिर्फ जरूरत के लिए ही सही मुस्लिम के हदीश नमबर 4816 में साइध इबन जयद बताते है कि इबन उमर रजियल्लाव टाला नों एक बार कही से गुजर रहे थे तो उन्होंने कुछ कुरेश खानदान के लड़कों को एक पक्षी को बांद कर निशाने बाजी का खेल खेलते हुए दिखा। इबन उमर उनके पास गए और पूछा कि ये काम किसने किया। अल्ला सुबानवा टाला ने लानद किया उस पर जो ऐसा काम करता है बेशक अल्ला के नभी स्री लाव लेसे लोगों पर जो किसी भी जानदार प्रानी को निशाने बाजी के खेल के लिए इस्तेमाल करते हैं। जानवर इनसानों के फाइदे के लिए हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उनको टॉर्चर किया जाए या उनका गलत इस्तेमाल। हमें उनसे प्यार करना होगा, उनका ख्याल रखना होगा, उनके हुकुक के अनसार। और इसे बात को सपोर्ट करते हुए बहुत सारे हदीसे भी मौजूद हैं। मौजरी के हदीस नमबर 2,3,6,8 में हैं, एक बहुत इनेक और पवितर औरत जो अपने बिल्ले को बांद कर रखा करती थी और उसको खाना नहीं देती थी, तो आल्ला ने उसका फैसला जहन्नम के लिए कर दिया। क्योंकि एक तो वो बिल्ले को खाना नहीं देती थी और उसको छोड़ती भी नहीं थी कि वो खुद अपने खाने का इंतिजाम करे। इसी तरह पेड़ों और फसलों के बारे में भी आता है कि उनका इस्तेमाल सिर्फ जरूरत में ही करे, फालतु बेवज़ा भरवाद ना करे। जंग के वक्त भी मुहमद स्लिल्लाओ अले सलम हुकुम दिया करते थे, पेड़ों को मत काटो और फसलों को मत जलाओ, क्योंकि ये सारे अल्ला के ही मखलूग है। पुरान के चप्टर हंड्रेड में लाँ जंग में जाने वाले घोडों की कसम लेते हैं और फरमाते हैं पुरान के चप्टर हंड्रेड वर्स 6 में निस संद्ध मनुश्या अपने रब का बड़ा अकृति गया है। लेकिन इनसान बजाए इसके कि वो अल्ला का शुकर अदा करें और इन नियमतों का सही इस्तमाल करें इनसान इनको खलत तरिके से हासिल करने में लगा रहता है। इसलिए ये हर इंसान का जिम्मेदारी है कि वो अपने जिंदिगी के मकसद के बारे में सोचे कि हमें क्यों बनाया गया, हम इस दुनिया में कैसे और क्यों आये हैं और इन सवालों के जवाबों को ढूंडें authentic sources से बेशक अल्ला ही एक अगेला creator है अल्ला सबसे ज़्यादा महरबान और रहम करने वाले है और ये हर इनसान का duty है कि वो सिर्फ एक अल्ला ही की अबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक ना करें और ये जरूर याद रखें कि ये जिन्दिगी एक test है अपने आने वले आखिरत की जिन्दिगी के लिए अगर हम अल्ला के commandments को मान के चले तो जन्ना और अगर ना मान के चले तो जहन्ना और अल्ला के दिये हर resources याने नियामा का कदर करें और उनका सही इस्तेमाल करें याद रखे, choices are but help is from अल्ला आखिर में कुरान के दो आयद से खत्म करूंगा हमारे सीरीज Purpose of Creation को कुरान के चप्टर 3, verse 110 जिसमें ल्ला फर्माते है तुम एक उत्तम समुदाय हो जो लोगों के समक्ष लाएगे हो तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो और अल्ला पर इमान रखते हो यहाँ ल्ला ने मुसलिम्स को खेर उम्मा कहकर संबोधित किया यह बेशक एक सम्मान है लेकिन जब भी कोई सम्मान दिया जाता है किसी को तो किसी बड़े कारिये करिये ही दिया जाता है और यहाँ यह कारिये अच्छाई का हुकम देना और बुराई से रोपना मुस्लिम्स को एक स्पेशल रेस्मोंसबिल्टी दी गई यह हर मुस्लिम का जिम्मेदारी है कि वो जो भी नेक और सही जानता है वो उस हक की बात को दूसरा तक जरूर पहुचाए इसका मतलब है कि दावा यानि दावत हक हर मुस्लिम के लिए कंपल सरी है और फर्ज है और अगर हम दावत हक का काम ना करें तो खेर उम्मा यानि बहतरी उम्मत कहलाने के लायक ही नहीं और दावत हक को पहुचाने का तरीका भी कुरान ने बता दिया कुरान के चप्टर 16 वर्स 125 में जिसमें अल्ला फर्माते है लोगों को बुद्धी और अच्छी युक्ती से अपने रब के मार्क की और बुलाओ और उनके साथ बेहतरी इन तरीके से बहस करो तो ये था हमारा आखरी वीडियो परपस ओफ क्रिशन सेरीज का आप तो अपने उपीनियंज कमेंट सेक्षन में जरूर शेयर करें सलाम आलेकूं जजाक अल्ला